लोकडाउन के बाद हरियाना में जैसे ही ठेके खुले हैं ग्राकों की लाइने लगनी शुरू हो गई है मैं दिखाना चाहूँगा पलवल का ये ठेका है जिस पर देख सके कितनी लंबी लाइन लगी हुई है तोसल डिस्टेंस का पालन यहां पर किया जाए इसके लिए यहा यहां पर जो ग्राक है शराब लेने के लिए आए हैं वो खड़े हुए हैं नहीं बताना चाहूँगा कि जो देशी शराब है उस पर पांच रुपे बीर पर पांच रुपे और जो इंगलिस वाइन है उस पर पचास रुपे से लगा रहे गया है और देखिया किस तरह से ग्राबो की लाइन लगी हुई है जैसे इनकο सूचना मिली कि आज से शराब के ठेक हिरे खूल रहे हैं घ्राबो को यहां आना सुवह से षरू हो गया लेकिन ठेकों में माल नहीं होने की वज़य से जैसे इंख Dulक यहां पर तो बारा बजिग से लगवक यहां पर जो है रा तो इनके खिलाब कारवाई भी की जा सकती है क्योंकि जो विभाग द्वारा आपकारी विभाग है उन्होंने निर्देश दिये हैं यदि सोसल डिस्टेंस नहीं होगा तो इनके खिलाब कारवाई भी होगी यहापर हम सेल्जमेंस जो है उनसे जानना चाहेंगे तरह से सोसल डिस्टेंस का पालं किया जा रहा है और कितनी महेंगी स्राफ बेची जा रही है ताकि इस निर्देश दिये गहें वहां द्वारा अमने दिया है अपने ग्राउप्स जो और गोलों में तो होना चीए जी वह आप पालं करवा ही रहे हैं आप दोटी आप पिछे जाए आप कुछी जो ग्राक है उनका कहना है कि महेंगी स्राफ बेची जा रही है जो रेक बात करेंगे बताना चाहूंगा कि यहां पर आरोप लग रहे हैं कि महेंगी स्राफ पलवल में बेची जा रही है कि मिली कितने में चाहिए थी और भी लोग हैं क्या परेशानी आ रही है आपको कि महेंगी स्राफ दी जा रही है इसलिए ग्रहा को मैं रोज है पलवल्चे द्रेस्कुमार ख़वर्या भी तक कि महेंगी स्राफ प्राफ इस प्राफ भी तुट्ट था रही हैं